आत्म निर्भर बनने के साथ मेरी एक अपनी अलग पहचान बनी बैंग सकी के रूप में फिर मेरी खेटी के माध्यम से और मेरी बैंग सकी के माध्यम से एक साल का मेरा 1,30,000 रुपए का बचत हो जाता है तो इस तरह से मैं आत्मनिर्भर बनने के साथ मेरी अपनी एक अलग पहचान बनाई इसका पूरा श्रे मैं मानेनी प्रधान मंत्री जी को देना चाहती हूं कि उनके माध्यम से हमें आत्मनिर्भर बनने का जो सवभागय प्राप्त हुआ उसके लिए हम उनको कोटी-कोटी धन्यवाद देना चाहते हैं और मैं उनसे आगे ऐसे ही अनुरोत करना चाहूंगी कि वो महिला ससक्ती करण के लिए और भी कई सारी योजनाय लेकर आएं जिनसे की हमारी छेत्र की महिलाएं इनसे जूड़कर लभानवित होकर आत्मनिर्भर बनने का प्रयास करें धन्यवाद जय हिन जय भारत चंदा देवी जी आपकी पढ़ाई क्या हुई है सर इंटर पास तो आप इतना बड़िया भाषन करती है जी सर तो तो भी चनाव नाव लड़ी हो क्या नई सर तो लड़ोगी है नई सर ये सर आप से हम इंस्पायर होते हैं सर आप जो प्रयास करते हैं सर हम उनसे अपना कदम मिला कर चलते हैं इस वज़े से जो हम आज हासिल कर पायां सर ये हमारा सोभाग्य है कि हम आपके सामने उपस्तित हैं सर और आपके सामने दो बाते बोल रहा हैं सर ये हमारे लिए बहुत बड़ी गर्व क्या सोचा है बच्चों को क्या पढ़ाओगी सर अगर हमारी आर्थी की स्थिति अच्छी रही तो हम उनको बहुत अच्छे से अच्छे कॉलेज में डालना चाते हैं और उनकी पढ़ाई पूरी कर वहना चाते हैं और अभी अच्छा पढ़ते हैं कि पैसे ही नई सर पढ़ते हैं सर वना मा सखी मंदर चलाती हैं वो सेल्फ हेल्फ गूर्प में काम कर रही हैं वो बैंक सखी बन गई हैं सब कुछ देखते हुए करते हैं सर अपने बच्चों का भी ध्यान रखते हैं अपने परिवार का भी ध्यान रखते हैं सर अपनी मम्मी जी का भी साथ रखते हैं ध्यान रखते हैं और साथ साथ अपनी सर गाव की महिलाओं का भी ध्यान रखते हुए हमारा जो करते हुए हम उसका पूरा करते हैं सर्व अच्छा आप लगपती दिदी बन गई जी सर्व मेरा सपना है और मैं यहाँ जो बहने बैठी है उनको भी बताना चाहता हूं मेरा संकल्ब है कि मैं देश में गाउं में आप जैसे परिवार की जो माताय बहने हैं इस देश में दो करोड दो करोड माता और बैनों को मुझे लगपती बनाना है तो आपकी बात जब सुनेंगे न तो लोगों को विश्वात हो जाएगा जहां लगपती दिदी बन सकते हैं सर यह कहने की बात नहीं है हम लोग बोल नहीं पाते हैं हमारी तरह बहुत सारी दिदिया हैं सर जो समु के माध्यम से जूड़कर आत्मनीवर बनी हैं लगपती दिदी बनी हैं सर यहां बोलने को हर किशी को मौका नहीं मिलता सर यह कितनी कितनी बहन हैं जो लगपती दिद शादी व्याह होते हैं, तो वो खड़े-खड़े खाने का रिवाज शुरू हो गया अब, तो लोगों को लगता है कि दूबारा मिलेगा ना इसलिए ठाली बर देते हैं, और फिर आधा छोड़ देते हैं, तो खाना बरबाद हो जाता है, किसी के गर में जन्मदीन है, तो अगर आपके सेल्फ हेल्फ कुल की बहने, उनको परोसना कैसे उसके ट्रेनिंग हो जाए, उनके अच्छे कपड़े हो जाए, फिर वो हाथ में मोजे-भोजे पहन करके, दस्तक पहन करके, जब भोजन समार में जाते हैं, तो घर जाते समय, वो भी कहेंगे, ने ने भी आप खाना खराब करते हैं, फैंक देते हैं, अगर परोसनी की विवस्ता नियम से बन जाए, तो बहुत कुछ बच सकता है, तो ऐसा काम कर सकते हैं आपको बेहने, कर सकती हैं सर, तो सबको ट्रेन करोगी आप, जी सर, बिल्कुल, और मैं भी योगी जी को बताता हूँ, कैसे लो लोगों को बोलाएं, और वो परोसना का काम समाले, अजा आपके गाउं में स्वच्छता का अभियान का कुछ सोते हैं लोग, जी सर, करते हैं सर, जगा जगा लगाए गया हैं, कूडा उसमें फेकते हैं सर, फिर वहां से गाड़ी आती है, ग्राम पंचायत के जगा बनी है लेकिन उसमें खाद बनाना, खेत में उप्योग करना, ऐसा कुछ हो रहा है क्या, ऐसा नहीं हो रहा है, जी सर, अभी थोड़ा समय लगेगा सर, किसी चीश की सुरुआत होती है सर, तो उसको बनने में थोड़ा समय लगता है, फिर अभी तो सुरुआत हुई है सर, दीरे- अभी थोड़ी हो जाएगा बेस्था अचाहिए आप शुपालन करते हैं आपके हां, जी सर, तो मालूम है ये अमूल वाला डेरी वाला दूद लेता है भी, वो पैसे जादा जेता है पता है, वो पता नहीं है, चलिए, चंदा जेवी आपने बहुत अच्छा बता दिया, बाद बदाए आपको